नमस्कार, हम chhattisgarh देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। chhattisgarh की तमाम बड़ी खबरों पर एक एक कर नजर डालेंगे और सबसे पहले जिक्र करेंगे Raigarh का, जहां खरसिया में भीषण सड़क दुर्घटना हुई है। दो लोगों की मौत हो चुकी है जबकि दो लोग गंभीर रूप से घायल हैं। अस्पताल में उनका इलाज लगातार चल रहा है। सड़क किनारे खड़े ट्रेलर से स्कूटी टकरा गई। स्कूटी पर पति पत्नी और दो बच्चे सवार थे। इलाज के दौरान जबकि दंपति ने दम तोड़ दिया। दोनों बच्चों की हालत गंभीर बताई जा रही है। खरसिया थाना क्षेत्र का यह पूरा मामला है। बच्चों को फौरन अस्पताल में भर्ती करवाया गया, साथ ही साथ दंपति को भी इलाज के लिए भर्ती करवाया गया था, लेकिन इलाज के दौरान दोनों ही पति पत्नी ने दम तोड़ दिया, जबकि दो बच्चे अभी भी घायल अवस्था में अस्पताल में इलाजरत हैं। तो खरसिया में भीषण सड़क हादसा हुआ है। खड़े ट्रक से स्कूटी के भीषण टक्कर, दो लोगों की मौत हो चुकी है। स्कूटी पर चार लोग सवार थे, दंपति और दो बच्चे साथ में थे, जबकि दो लोगों की जान जा चुकी है, जिनमें पति पत्नी शामिल है। दोनों बच्चों की हालत फिलहाल गंभीर, अस्पताल में इलाज लगातार चल रहा है। खरसिया थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला। आगे बढ़ते हैं मुंगेली से अगली बड़ी खबर, जहां मुंगेली बिलासपुर रायपुर हाईवे पर भीषण सड़क हादसा, जिसकी जानकारी सामने आ रही है। खड़े ट्रेलर से यात्री बस की टक्कर हुई है। बस में एक यात्री सवार था जिसकी जान जा चुकी है, जबकि 12 से ज्यादा यात्री फिलहाल घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती हैं। सरगांव और नांदघाट के बीच की यह दुर्घटना, घायलों को सिम्स बिलासपुर में रेफर करना पड़ा है। भीषण सड़क हादसा जिसके बाद कई सारे लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है। पुलिस मौके पर पहुंची है, जांच में लगातार जुटी हुई कि आखिर किस वजह से पूरी दुर्घटना हुई, ये पता लगाने की कोशिश लगातार चल रही है। हालांकि तेज रफ्तार कई बार जान पर हावी पड़ती है और इस बारे में भी यही जानकारी सामने आ रही है कि खड़ी ट्रेलर से यात्री बस टकराई, काफी तेज रफ्तार में थी। तो पुलिस फिलहाल मौके पर पहुंची है, जांच में लगातार जुटी हुई है। घायलों को सिम्स बिलासपुर रेफर किया गया है, जबकि एक व्यक्ति की मौत हो चुकी है। आप देख रहे हैं इतना भीषण सड़क हादसा, कई बार लापरवाही की जानकारियां सामने आती रही, लेकिन इसके बावजूद ड्राइवर और प्रबंधक भी कई बार लापरवाही करते हैं और इसी लापरवाही की वजह से कई लोगों की जिंदगी छीन जाती है। लेकिन फिलहाल 12 से ज्यादा लोग घायल अवस्था में अस्पताल में फिलहाल भर्ती हैं। ये बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति की मौत हो चुकी है। तो ये सड़क दुर्घटना को लेकर जानकारी है और उससे पहले भी एक और जानकारी Raigarh से हम आपको बता रहे थे। रफ्तार का कहर दोनों ही शहरों में देखने को मिला है, जिसकी दो तस्वीरें फिलहाल आपकी टीवी स्क्रीन पर। मुंगेली और Raigarh का ये सड़क हादसा, रफ्तार एक बार फिर से काल बनी है। Raigarh की भी एक घटना हम आपको बता रहे थे, जिसमें दंपति और बच्चे स्कूटी पर सवार थे। खड़े ट्रक से ये स्कूटी टकरा गई, दंपति की मौत हो गई है, जबकि अस्पताल में भर्ती हैं बच्चे। मुंगेली की भी ये तस्वीर, जिसमें एक व्यक्ति की मौत की भी जानकारी, जबकि तमाम लोग घायल हैं, अस्पताल में फिलहाल भर्ती हैं।
मुंगेली की ये दुर्घटना जिसे लेकर हम लगातार आपको जानकारी दे रहे हैं, आप देख रहे हैं लापरवाही वश किस तरह से गंभीर घटना सामने आई है, जिनमें से 12 यात्री अभी भी बताया जा रहा है कि अस्पताल में ही भर्ती हैं, जबकि एक व्यक्ति जिसकी इलाज के दौरान मौत हो गई है। घटनास्थल की भी तस्वीरें जो है निश्चित तौर पर चिंताजनक है। बस का अगला हिस्सा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुका है। साथ ही साथ जैसे ही लोग मौके पर पहुंचे, फौरन प्राथमिकता इसी ओर थी कि यात्रियों को भर्ती करवाया जाए। क्या कुछ जानकारी ऐसे जुड़ी अभी तक, सहयोगी युगल तिवारी हमारे साथ साझा करेंगे, रायपुर से हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। युगल, आपसे हम जानना चाहेंगे अन्य घायल लोगों को लेकर क्या कुछ जानकारी अभी तक सामने आ पाई है और इस हादसे की मुख्य वजह क्या है, इस पर भी जानकारी।
देखिए अवंतिका, अगर हम कहें आज हादसों का रविवार है तो गलत नहीं होगा। आज दो बड़ी सड़क दुर्घटनाएं chhattisgarh में हुई है। पहली दुर्घटना है कि नेशनल हाईवे जो मार्ग है उस पर जसपुर जा रही बस है, वो जो ट्रेलर है, ट्रक है, उससे टकरा गई। इससे एक जो क्लीनर है उसकी मौत हो गई और 12 से अधिक लोग उस पर घायल हुए हैं। सभी घायलों को आसपास के स्थानीय अस्पताल पर भेजा गया है। कुछ की हालत वहां पर नाजुक बताई जा रही है। और यहाँ दुर्घटना की प्रमुख वजह बताई जा रही है कि जो नेशनल हाईवे के किनारे पर एक जो ट्रेलर ट्रक खड़ी थी उस पर अचानक जो गाड़ी है वो जाकर बस है वो टकरा गई, जिसके वजह से जो बस का जो सामने का हिस्सा है उसके परखच्चे उड़ गए। दूसरी जो दर्दनाक जो हादसा है, सड़क हादसा है, वो raigarh के खरसिया थाना क्षेत्र में हुआ। उसमें स्कूटी में एक ही परिवार के 4 लोग सवार थे, जिसमें एक दंपति और उनके 2 मासूम बच्चे थे। तो जैसे वो भी खड़ी हुई ट्रक पे जाकर के भिड़ गई, टकरा गई, जिसके वजह से जो माता पिता है जो बच्चों के, उनकी मौत हो गई है। 2 बच्चे हैं, उनकी स्थिति नाजुक बनी हुई है। गहन चिकित्सा के लिए उन्हें raigarh रेफर किया गया है। और इस तरह की जब दुर्घटनाएं होती हैं तो उसमें सबसे पहले जो लापरवाही वो सामने आती है कि व्यस्ततम मार्ग में इस तरह से ट्रक को खड़े कर देना, जबकि उसके पार्किंग के अलग से नियम है कि पार्किंग लाइट भी जलाना होता है। और इसके अलावा अभी सड़क पर कोई भी व्यक्ति गाड़ी खड़ी नहीं कर सकते।
जी
और जो बस की दुर्घटनाएं हुई है अवंतिका, तो तेज रफ्तार बस थी और अचानक उन्हें जल्दी, क्योंकि परमिट है, कम समय के लिए परमिट दिया जाता है, टाइमिंग रहता है, तो उस सीमा को जो एडजस्ट करने के लिए जो अचानक जो अमूमन जो बस चालक है वो तेजी से बसों को चलाते हैं और यही वजह है और हादसों का यही सबब बनता है, कारण बनता है। अगर chhattisgarh में हम हादसों की बात करें तो लगातार जो chhattisgarh में सड़क के जो हादसे हैं उनके जो ग्राफ हैं वो बढ़ रहे हैं। हालांकि यातायात विभाग है, पुलिस है, वो लगातार कार्रवाई कर रही है। लाइसेंस निरस्तीकरण से लेकर के जुर्माना तक का कार्रवाई किया जा रहा है, लेकिन फिलहाल हादसों पर ब्रेक लगता हुआ नजर नहीं आ रहा है।
जी
अवंतिका।
बिल्कुल, इसीलिए कहा जाता है कि लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका युगल इस पूरी जानकारी को साझा करने के लिए। तो लगातार देखिए सावधानी बरतने की अपील की जाती है, हालांकि इसका असर खासा तौर पर नहीं देखने को मिल रहा है। आंकड़े chhattisgarh में हादसों को लेकर यही बयां कर रहे हैं। बहरहाल आगे बढ़ते गरियाबंद से अगली बड़ी खबर की ओर बढ़ेंगे, जहां अवैध रेत खनन पर ग्रामीणों का हल्ला बोल देखने को मिल रहा है। बड़ी संख्या में ग्रामीण नदी किनारे पहुंचे। तस्वीरें भी हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। खनन में लगी मशीनों के सामने प्रदर्शन किया है ग्रामीणों ने। लंबे वक्त से इलाके में अवैध खनन का कारोबार चल रहा है। खनन के आदेश नहीं होने पर भी यहां पर खनन किया जाता है। इससे ग्रामीण खासा आक्रोशित हैं और इसी वजह से हल्ला बोल की स्थिति। आज प्रदर्शन करने के लिए खुद ग्रामीण जमीनी स्तर पर पहुंचे। प्रशासन से लाख शिकायत के बावजूद स्थिति में अभी तक सुधार नहीं और इसी वजह से प्रदर्शन के लिए ग्रामीण नदी किनारे पर पहुंचे, हल्ला बोल किया। तस्वीरें आप देखिए, खनन में लगी मशीनों के सामने ही खुद ग्रामीण पहुंचे प्रदर्शन करते हुए। अवैध खनन पर रोक लगाने की मांग है।
देखिए कि पथरी में किस तरह ग्रामीण यहां पर आकर अवैध रेत खदान पर हल्ला बोल दिए हैं और खदान को बंद कराने की मांग कर रहे हैं, कार्रवाई कराने की मांग कर रहे हैं। चैन माउंटेन लगाकर स्वीकृत जो एरिया है फिंगेश्वर का जो गधीडी है वहां छोड़कर ये पथर्री में अवैध तरीके से खुदाई कर रहे थे। ग्रामीणों को जानकारी मिलती तमाम ग्रामीण यहां पर आकर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिए हैं। क्या मांग है आप लोगों की?
हम लोग का मांग यही है सर कि जो नगर पंचायत जो अपना स्वीकृत किया है उसी अपना रेती ले जाए और वो वहाँ का रेती ना उठा करके हमारे एरिया का रेती अवैध रूप से उठा के लेके जा रहा है। जब हम ग्रामीण देखे उसको विरोध करने के लिए आए हैं गाँव में, नदी में, और यहाँ से नदी को हम रेती निकालने नहीं देंगे, अपना एरिया का रेती निकाले और हम लोग इसी के विरोध में आए हैं और हम लोग रेती निकलने नहीं देंगे। गाँव वाले कार्रवाई के जितना भी अपने अधिकारी है और उसके लिए कार्रवाई की मांग कर रहे हैं।
कार्रवाई की मांग करते हैं जी। ये देखिए कि तमाम ग्रामीण यहाँ पर हैं और क्या कब से खुदाई चल रहा है?
ये तो आज ही पता चला है ग्रामीणों को।
हाँ
ग्राम पंचायत भेंडरी का आश्रित ग्राम पथर्री है।
जी ये कि ये जो है पथर्री का ये इलाका है और जो स्वीकृत खदान है वो फिंगेश्वर क्षेत्र के गधीडीह में है, लेकिन यहाँ पर अवैध तरीके से खुदाई करने का आरोप जो है ग्रामीण लगा रहे हैं और चैन माउंटेन यहाँ पर लगी हुई है। तमाम जो गाड़ियाँ हैं हाईवा है वो कुछ दूर पर जाकर रुकी हुई है। तो ग्रामीणों में जबरदस्त आक्रोश है और यही आक्रोश को लेकर तमाम ग्रामीण खदान पहुंचे हुए हैं और सूचना जो है अधिकारियों को दे दिया। कुछ देर बाद अधिकारी पहुंचने वाले हैं। तो ग्रामीणों का एक ही मांग है, जो अवैध तरीके से खदान चल रही है इस पर कार्रवाई की मांग करते हुए जबरदस्त तरीके से जोरदार प्रदर्शन कर रहे हैं। news18 के लिए गरियाबंद से शेख इमरान।
तो ग्रामीणों के प्रदर्शन की स्थिति आपने देखी और आप देख रहे हैं किस तरह से प्रदर्शन करते हुए लगातार अवैध खनन पर रोक लगाने की मांग ग्रामीणों की तरफ से उठाई गई है। लेकिन क्या प्रशासनिक तौर पर इनकी सुनवाई हो पाई है, इसे लेकर हम और ज्यादा जानकारी लेंगे। सहयोगी शेख इमरान गरियाबंद से हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं, उनका हम रुख कर लेते हैं। इमरान, शायद प्रशासनिक नजरअंदाजी का ये नतीजा है कि प्रदर्शन की तस्वीरें आज सामने आई हैं। अधिकारियों की तरफ से क्या कुछ कहा गया और जमीनी हकीकत क्या कहती है?
जी देखिए, अभी अधिकारी को सूचना दे दिया गया, लेकिन घंटों भर बाद भी यहाँ कोई अधिकारी कार्रवाई करने नहीं पहुंचे हैं। और पथर्री में जैसे ही ग्रामीणों को पता चला कि यहाँ अवैध तरीके से रेत खदान संचालित हो रहा है, तो देखिए तमाम ग्रामीण यहाँ पर पहुंचकर प्रदर्शन शुरू कर दिया और रेत खदान बंद करने की मांग कर रहे हैं, क्योंकि जो रेत खदान स्वीकृत है वो फिंगेश्वर क्षेत्र के गधीडीह में स्वीकृत है, लेकिन अपने स्वीकृत एरिया को छोड़कर जो है यहाँ पर पथर्री के एरिया में खुदाई कर रहे थे। तमाम ग्रामीण यहाँ पर मौजूद है और एक बार मांग पूछते थे, क्या मांग है, क्यों आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं?
हम हमारे एरिया में रेती खदान नहीं देना है,
यहाँ अवैध तरीके से खुदाई चल रहा है।
चल रहा है।
जी, तो तमाम यहाँ पर ग्रामीण जो है अधिकारी को सूचित कर दिए थे।
हाँ, सूचित तो कर दिए, अभी तक के अधिकारी का तो कोई आगमन नहीं हुआ है और हम लोग यहीं धरना प्रदर्शन में बैठे हैं।
जी।
जब तक अधिकारी नहीं आएंगे तब तक हम लोग यहीं घाम में अपना भूखा हड़ताल करते रहेंगे।
जी देखिए कि ग्रामीण लगातार प्रदर्शन करने की बात कर रहे हैं और महत्वपूर्ण बात है कि सूचना देने के बाद भी कोई अधिकारी, अभी प्रशासन की टीम नहीं पहुंची हुई है और अवैध रेत खदान को लेकर ग्रामीणों में जो है गुस्सा फूट पड़ा हुआ है। जी
निश्चित तौर पर ये तस्वीरें हम देख रहे हैं। इमरान, ये भी जानना चाहेंगे कि कब से ये सिलसिला चला है, साथ ही साथ क्या प्रशासन को, अधिकारियों को इस बारे में पहले सूचित नहीं किया गया, और अगर सूचित किया गया तो ये नजरअंदाजी क्यों?
जी बिल्कुल, ये नजरअंदाजी कह सकते हैं, क्योंकि जानकारी तो प्रशासन को है ही और लगातार ग्रामीण जो है इसकी शिकायत करते आ रहे हैं, बावजूद कोई कार्रवाई नहीं होने से जो रेत माफिया उनके हौसले बुलंद है। लेकिन ग्रामीणों का जब गुस्सा फूटा तो ग्रामीण खुद नदी पहुंचकर इसका विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिए। अधिकारियों को सूचना देने के बाद भी घंटों बीत जाने के बाद भी कोई अधिकारी नहीं आना एक बड़ा सवाल खड़े होता है कि प्रशासन क्यों ऐसे अवैध जो काम चल रहे है उस पर कार्रवाई नहीं क्यों करती, क्योंकि हाल ही में कल अगर बात करें तो राजिम के चौबे बांधा में जैसे ही प्रशासन को सूचना मिली कि वहां अवैध रेत खनन हो रहा है, तो वहां पहुंचकर एक चैन माउंटेन और एक हाईवे को सील किया था। तो कहीं ना कहीं प्रशासन की कार्रवाई को लेकर उम्मीद तो जागी थी, लेकिन आज जिस तरह से प्रदर्शन ग्रामीण कर रहे हैं पथर्री में, तो एक बड़ा सवाल होता है, बड़ा सवाल खड़े होता है कि।
बिल्कुल बिल्कुल, और अब इंतजार यही कि प्रशासनिक तौर पर इनकी सुनवाई हो पाए। बहुत शुक्रिया आपका इमरान इस पूरी जानकारी के लिए। और इस बीच दिल्ली से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, इसके बारे में आपको जानकारी दें। आज दोपहर 3 बजे बीजेपी की एक बड़ी बैठक होने जा रही है। बीजेपी शासित राज्यों के सीएम की बैठक होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बड़ी बैठक बुलाई गई है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री सीएम शिवराज सिंह चौहान वहां पर मौजूद हैं और तमाम ऐसे राज्य जहां पर बीजेपी की सरकार है, बीजेपी के ही मुख्यमंत्री हैं, वहां पर इन तमाम मुख्यमंत्रियों की मौजूदगी में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में बैठक होगी। बीजेपी की तरफ से बड़ी बैठक आज दोपहर 3 बजे होने वाली है। तो बीजेपी शासित राज्यों के सीएम की बैठक, सीएम शिवराज सिंह चौहान भी इसमें शामिल होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में ये बैठक होनी है। हमारे सहयोगी अनूप इस पर हमें ज्यादा जानकारी देंगे। अनूप, किस मकसद से बैठक बुलाई जा रही है और अभी तक क्या जानकारी से लेकर?
अनूप, आप सुन पा रहे हैं मुझे? चलिए कोशिश करेंगे हम संपर्क करें अनूप से, लेकिन बहुत बड़ी जानकारी, बीजेपी की बड़ी बैठक बुलाई जा रही है। आगामी विधानसभा चुनाव भी तमाम राज्यों में, साथ ही साथ लोकसभा चुनाव को लेकर भी निश्चित तौर पर मंथन हो सकता है। हो सकता है कि बीजेपी की तरफ से बड़े स्तर पर रणनीति का भी खुलासा इस बैठक के बाद हो, क्योंकि लगातार हलचल बढ़ती हुई राज्यों में भी, मध्य प्रदेश में भी इसी साल विधानसभा चुनाव, और इसलिए बीजेपी शासित राज्यों के सीएम मुख्य तौर पर इस बैठक में मौजूद रहेंगे। बीजेपी की राज्य स्तर पर क्या रणनीति रहेगी, हो सकता है कि प्रधानमंत्री इस ओर कुछ मंत्र दें। चूंकि सीएम शिवराज सिंह चौहान भी दिल्ली में ही फिलहाल मौजूद हैं, वो भी इस बैठक का हिस्सा होंगे। मध्य प्रदेश में बीजेपी किस तरह से अपने इलेक्शन कैंपेन को आगे बढ़ाए, हो सकता है कि प्रधानमंत्री की तरफ से इस पर बात हो और साथ ही साथ राज्य के विकास को लेकर क्या कुछ करना है इसे लेकर भी मंथन हो सकता है। तो बीजेपी शासित राज्यों के सीएम इसमें मौजूद रहने वाले हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान शिरकत करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में दोपहर 3 बजे बीजेपी की ये बड़ी बैठक होगी। आगे बढ़ते हैं कांकेर से अगली बड़ी खबर, जहां नक्सली तेंदुपत्ता फड़ में लगातार आगजनी कर रहे हैं। इलाके में कई दिनों से इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं और एक बार फिर से कांकेर से इसी तरह की सूचना। PV3 पत्ता फड़ को आग लगा दिया है नक्सलियों ने। क्षेत्र में दहशत का माहौल है, लगातार ग्रामीणों में भी डर बना रहता है। ये तस्वीरें आप देखिए, कांकेर से तस्वीरें सामने आई हैं। नक्सलियों ने तेंदुपत्ता फड़ में एक बार फिर से आग लगाई है। न सिर्फ कांकेर बल्कि राजनांदगांव से भी इस तरह की तस्वीरें पहले सामने आई थी और पर्चा भी फेंका जाता है जिसमें लगातार विकास योजनाओं का विरोध और साथ ही साथ इस तरह की घटनाएं चूंकि लगातार इस क्षेत्र में बढ़ती जा रही है, इस वजह से दहशत भी फैली हुई है। ग्रामीण भी काफी डरे हुए हैं। तेंदुपत्ता की राशि में लगातार बढ़ोतरी की मांग को लेकर ये पर्चे फेंके जाते हैं। इस बार भी इसी बात का जिक्र इसमें। और अब बलरामपुर से अगली बड़ी खबर, जहां दो ट्रकों में भीषण टक्कर हुई है। टक्कर के बाद दोनों ट्रकों में आग लग गई, दोनों ही वाहन धू धू कर जले और नष्ट हो गए। NH 343 पर दलदोभा गांव के पास की ये पूरी घटना। मौके पर ASP सहित प्रशासन की टीमें लगातार मौजूद है, जायजा ले रही है किस वजह से ये पूरी दुर्घटना हुई है। ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, दोनों वाहन जिनमें टक्कर हुई और उसके बाद दोनों ही जलकर राख हो चुके हैं। तो ये बड़ी जानकारी बलरामपुर से सामने आई है। दो ट्रकों की भीषण टक्कर और उसके बाद जो तस्वीरें सामने आई वो आपकी टीवी स्क्रीन पर। दोनों ट्रकों में अचानक से भीषण आग लग गई, दोनों ट्रक फिलहाल जलकर नष्ट हो चुके हैं। NH 343 की घटना, जनहानि नहीं हुई है, राहत भरी बात यही।
और चलिए अब चर्चा करेंगे chhattisgarh के मौसम को लेकर। द्रोणिका के प्रभाव से chhattisgarh का मौसम अचानक से बदल रहा है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि रविवार को भी प्रदेश के कई इलाकों में बादल छाए रहेंगे, यानी कि आज भी गरज चमक के साथ हल्की बारिश की संभावना है। हालांकि इससे तापमान में कोई विशेष बदलाव की उम्मीद नहीं, लेकिन सोमवार से अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी की भी संभावना। प्रदेश भर में धमतरी सबसे गर्म जिला रहा। जिले का तापमान अधिकतम 43 डिग्री सेल्सियस, महासमुंद 42.9 डिग्री सेल्सियस और इसी तरह से अलग अलग जिलों के तापमान में भी बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है।
जो पानी गिरा है उसका मुख्य कारण था वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और जो बहुत जगह पे पानी और बहुत पानी गिर चुका है, जिसके कारण नॉर्थ chhattisgarh में और मध्य chhattisgarh में भी टेम्परेचर में जो डाउन हुआ था और 1-2 दिन वो बरकरार रहेगा। और साउथ chhattisgarh में जो टेम्परेचर में विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है, लेकिन फिर भी 1 से 2 डिग्री की वृद्धि साउथ chhattisgarh में हो सकता है। और पानी की जहाँ तक बात है, पानी जो है आज भी chhattisgarh में कुछ स्थानों में तेज हवा के साथ हल्की से मध्यम।
आगे बढ़ते हैं रायपुर से अगली बड़ी खबर, जहां यूपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा आज आयोजित की जा रही है। रायपुर और बिलासपुर में परीक्षा का आयोजन है। राजधानी रायपुर के 37 केंद्रों में परीक्षा चल रही है, जबकि बिलासपुर में 22 परीक्षा केंद्र इसके लिए बनाए गए हैं। दो पालियों में आयोजित हो रही है परीक्षा। पहली पाली सुबह 9:30 बजे से 10:30 बजे के बीच, दूसरी पाली 2:30 बजे से लेकर शाम 4:30 बजे तक परीक्षा चलने वाली है। तो ये बड़ी जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं। दो पालियों में यूपीएससी की परीक्षा होनी है। राजधानी रायपुर और बिलासपुर में इसके लिए परीक्षा केंद्र बनवाए गए हैं। आगे बढ़ते हैं मनेन्द्रगढ़ से अगली बड़ी खबर, जहां दुर्गा धाम में चोरों ने धावा बोला है। आमा खेरवा दुर्गा धाम की एक घटना, जहां पर चोरी की वारदात एक बार फिर से सामने आई। आपको बता दें यही वो मंदिर है जहां पर पहले भी चोरी की घटनाएं सामने आ चुकी हैं। मंदिर के दान पेटी में नकदी थी जिसे चोरों ने साफ कर लिया। साथ ही साथ तमाम जो आसपास सीसीटीवी कैमरा लगे थे उसमें भी चोरों की तस्वीरें कैद हुई हैं। सिटी कोतवाली पुलिस जांच में लगातार जुटी हुई। चिरमिरी के पौड़ी दुर्गा मंदिर में चोरी पहले भी हो चुकी है, जिस बात का मैं जिक्र कर रही हूँ। ये तस्वीरें इस दुर्घटना माफ कीजिएगा वारदात की सामने आई हैं। हाल ही में मंदिर में चोरी की ये दूसरी घटना और इसी वजह से कानून व्यवस्था पर भी लगातार सवाल खड़े होते हुए। मंदिर में चोरी की दूसरी वारदात, इससे पहले भी चोर दानपेटी पर हाथ साफ कर चुके हैं और इस बार भी दानपेटी में रखी नकदी उड़ा ले गए हैं चोर।
आगे बढ़ते हैं दुर्ग से अगली बड़ी खबर, जहां व्यापारी से लाखों की धोखाधड़ी की वारदात हुई है। 59 लाख की धोखाधड़ी हुई है। मशीन दिलाने के नाम पर ठगी की गई। गुजरात की कंपनी से मशीन दिलाने का झांसा व्यापारी को दिया गया था। जैसे ही शिकायत मिली फौरन पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। नेवई थाना क्षेत्र का यह पूरा मामला बताया जा रहा है। जैसे ही व्यापारी को ठगी का एहसास हुआ फौरन पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है। दुर्ग से जानकारी, पुलिस लगातार आरोपी की तलाश में भी जुटी हुई। लाखों की धोखाधड़ी का खुलासा, 59 लाख की धोखाधड़ी मशीन दिलाने के झांसे के दौरान व्यापारी झांसे में फंसा और उसके बाद ठगी हुई उसके साथ। तो फिलहाल पुलिस जांच में लगातार जुटी हुई है, आरोपी की तलाश जारी। और अब कांकेर से अगली बड़ी खबर, जहां गांजा तस्कर पुलिस के हत्थे चढ़ गए हैं। 15 किलो गांजा और मोटरसाइकिल इनके हवाले से जब्त की जा चुकी है। इरपानार से पखांजूर गांजा बेचने के लिए आरोपी पहुंच रहे थे, लेकिन फौरन पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तस्करों को गिरफ्तार कर लिया। तो ये बड़ी जानकारी कांकेर से, तस्करी का एक बार फिर से खुलासा। गांजा तस्कर पुलिस के हत्थे चढ़ गए। 15 किलो गांजा इनके हवाले से जब्त किया गया है। मोटरसाइकिल भी पुलिस ने जब्त कर ली है। इरपानार से पखांजूर गांजा बेचने की फिराक में आरोपी घूम रहे थे। बांदे पुलिस ने फौरन तस्करों को गिरफ्तार किया। तो कांकेर की ये वारदात जिसका खुलासा पुलिस की तरफ से हुआ है, साथ ही साथ आरोपी भी गिरफ्तार हो चुके हैं। 15 किलो गांजे को खपाने की कोशिश थी, लेकिन फौरन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। और आगे बात करेंगे जशपुर की, जहां महिला से छेड़छाड़ की घटना सामने आई है। परिजनों के आने के बाद दोनों आरोपी भाग निकले। एक आरोपी को पकड़कर परिजनों ने जमकर पीटा है। महिला से छेड़छाड़ कर रहे थे। तीनों आरोपी गिरफ्तार भी हो चुके हैं। पिटाई से एक आरोपी का पैर भी टूट गया है। कोतबा चौकी का यह पूरा मामला, जहां महिला से छेड़छाड़ चल रही थी, लेकिन जैसे ही पुलिस यहां पर पहुंची फौरन गिरफ्तार किया गया, जिनमें से एक आरोपी को मारा भी है परिजनों ने बहुत बुरी तरह से, एक पैर टूट गया है उसका। बाकी दो अन्य आरोपी पुलिस की गिरफ्त में, यानी कि तीनों आरोपी अभी फिलहाल पुलिस की गिरफ्त में हैं। और अब गरियाबंद से अगली बड़ी खबर, जहां तोरेंगा इलाके में 34 हाथियों के दल ने डेरा डाल रखा है। उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व में हाथियों ने डेरा डाल रखा है। राजा पड़ाव शोभा इलाके में सब्जी की फसल को भी लगातार नुकसान पहुंचा रहे हैं हाथी। 15 से ज्यादा गांव में वन विभाग का हाई अलर्ट देखने को मिल रहा है। वन विभाग की टीमें भी लगातार निगरानी करने के लिए मुस्तैदी से मौके पर मौजूद हैं। अपील लगातार की जा रही है लोगों से कि हाथियों से दूरी बनाए रखें और जंगल की ओर लोग ना जाएं। हालांकि लापरवाही की तस्वीरें भी अक्सर सामने आती हैं। फिलहाल गरियाबंद में ये हालात हैं कि 34 हाथियों के दल ने यहाँ पर डेरा डाला हुआ है।
और अब जगदलपुर की बात करेंगे, जहां रेलवे बोर्ड ने यात्रियों को बड़ी सौगात दी है। कोटपाड़ स्टेशन पर 3 यात्री ट्रेनों का स्टॉपेज दिया जा रहा है। लंबे समय से इलाके के लोग स्टॉपेज की मांग कर रहे थे। राउरकेला नाइट एक्स और हीराखंड एक्सप्रेस का स्टॉपेज यहां पर दिया जा रहा है। ईस्ट कोस्ट रेलवे जल्द इसकी घोषणा भी कर देगा, तारीखों का ऐलान होना भी बाकी है। तीनों ट्रेनों के स्टॉपेज जल्द ही शुरू होंगे, यानी कि लोगों को बड़ी राहत मिलेगी। और इसी के साथ हमारे chhattisgarh में इतना ही। नमस्कार।